हेलो फ्रेंड्स वेल्कम ट्यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो आज दिए इस वीडियो दे विच्च आपा गल्ल करांगे प्लस टू क्लास द अपना लेस्न है हसन्ज अटेंडेंस प्रोब्लम रिटन बाई सुधा मूर्ती येड़े सुधा मूर्ती अपने राइटर ने वो कालज दे विच्च बैंगलार कालज दे विच्च बच्चानू कंप्यूटर साइन्स है जड़ा ओ सुजेक्ट प्ड़ाँ दे सी सो एसली उन्ना दा बहुत सारे येड़े स्टूडेंट्स ने उन्ना नाड मतलब मेल जोल उन्ना दा हैगा सीगा सो उन्ना सारे ही स्टूडेंट्स दे विच्चों ओ अपनू इक स्टूडेंट वारे इस लेसन दे विच्च दस रहने क्योंकि ओ स्टूडेंट येडा ओ बाकी सारे ही स्टूडेंट से नाड़ों वक्रा सी मतलब के युनीक सी गा ओस स्टूडेंट दा नाम सी हसन ओ देखन दे विच्च लंबा सी टॉल सी हैंडसम सी अते तीसरी गल ओस दे डी मेमरी है याद सकती ओ बहुत जादा सी मतलब के कलास दे विच्च हो हमेशा फस्ट होंदा सी पर ओस दी इक जड़ी प्रॉबलम सी बहुत जादा ओ हो कॉलज दे विच्च बहुत कट होंदा सी मतलब के ओस दी टेंडेंस है जड़ी बहुत जादा शॉट होंदी सी ते अपनी राइटरा येडी सुधा मूर्थी अपनो ए दास दिया से लेसन दे विच्छ के ओस बच्चे नूँ हसन नूँ कॉलजी दे विच्छ बहुत ही कट दिखा यांदा सी मतलब के जदो कोई टेस्ट होना जा फिर जदो कोई एक्जाम बगएरा हुन दे सी ओस दे कारना उन्ना दी येडी मुलाकात है सिर्फ ओस दे कारना उसनू कॉलजी दे विच्छ बुलाया जान दा सी गा ति ओस दे विच आके जड़े राइटर ने सुधामूर्ती उनन पढ़ाओं दे सी उनना टीचर उनना नूँ आके रिक्वेस्ट करदा सी के जड़ी मेरी टैंडन्स है हो पूरी करदीती जावे ता जड़ी राइटर सीगे सुदा मूर्ती ओ बहुत ज़ादा द्यालू सीगे ओ नहीं चौनदे सी किसे बच्चे दा फ्यूचर है मतलब कि शौटेज अटेंडेंस जड़ी शौटेज दे कारण ओ खराब होगे ता एसलिए हो हसन दी यड़ी अटेंडेंस है ओ पूरी करदन दे सी अते नाल ही यड़ा हसन है ए बादा करदा सी उन्ना नुके आगले समेश्टर दे विच में पक्का रेगुलर आमांगा चलो एक्जाम होगे जदो अगला समेश्टर भी होँदा ता एड़ा हसन है उस दी प्रॉबलम सेम ओ ही रह दी मतलब कि उस दी अटेंडेंस से जड़ी हो द्वारा फेर शौट होंदी ओ कालेज दे विच बहुत कट आउदा सी ता इस दे सुदा मूर्ती ने जड़े उना बहुत ज़ादा गुस्सा आया क्योंकि ओ नहीं पसंद कर दे सी के कोई स्टूडेंट है यड़ा इनना ज़ादा गैर हाजर होँए ओ चौंदे सी के स्टूडेंट ने जड़े हो रेगुलर होना हाजर होन कालेज दे विच दे शान ने ओभी कहें देने के असी हसन नो कुछ नहीं कह सकते हसं दी माता है ओ दस दिया राइटर नो केड़ा हसन है और रात रात पर मतलब बहुत देगर तक गाने सुनी यंदा है अत्याब दे दोस्ता नाल गप शाप यड़े हुमारी यंदा है एसलिए हो रात नो कहे यह अपनी डिगरी है Master of Computer Applications उत्थो कर रहा हुंदा है एक कंप्लीट हो जन्दी है मतलब के कॉलेज दे विच्चू अपनी डिगरी है है कंप्लीट कर लन दा है ता यह राइटर है सुदा मूर्ती वह अपनों दस देने के जदो ए डिगरी कंप्लीट करके चले जन देने सा दे बिच्चू ता एक दने की हुंदा सौंबार दे देन अचान की काफी साल ना दे बाद जैडि राइटर है सुदा मूर्ती ओ दस देने के उनना नू मिलन एक आदमी हो दै लगपा गोस्त दी 25 साल दी उमरा है जिस दे सिरुपर कोई भी बाल नहीं है गा एंडो थोड़ जै है विए मुट्ट थाओ आ पाउ आके सुदा मूर्ती कोड़ हो देने ते सुदा मूर्ती नू आ आके हो सॉफ्ट वेरे जिडिस ने ओ बैचना हुझे उनने मतलब के कम्प्यूटर दी टियो इडी सॉफ्ट वेरे हुझे ने उनना दे सीडिय हो बैच दॉब चनदा कम क बाहर दा सारा येड़ा वर्ल्ड है उसनों देख सक देयां बट असी बाहर तो खिड़की दे अंदर की ये नहीं देख सक दे जेड़ी ए लाइन उसने बोली ए लाइन हमेशा सुधा मूर्थी ने उख अपनी कलास दे बीच बोलिया कर दे सी ता एस तो उनने ने अंदज्ज कर दो कहा के मैं तो अध़नी स्टूडेंट तां ए मैं कलास दे विच्छ हमेशा लेट हूंदा थी मतलो के गैरहाजर बहुत रहनदा सी कलास दे विच्छ क्यआं कि यह एड़ घसन दे दूसरे बेच मेट सी गे, कलास मेट सी, ओस सारे ही बहुत ज़ाधा अमीर बन चुके सी, ते उन्ना नो जिड़ बहुत बदिया नोकरियां नो मिल चुकीं सी. पर हसन दे अजिया नहीं सी. जेड़ा हसन है ओहो एक वधिया नौकरी दी तलास दे विच हजे भी कुम रहा सी ओसनु एक बहुत वधिया नौकरी जेड़ी नहीं मिली ओहो मतलब अमीर नहीं हो सक्या क्यों क्योंकि जेड़ा ओसना रवया सी गा क्लास दे विच लेट ओन दा गैर हाजर भून दा ओ मतलब उस दी अग्याली लाइफ दे विच भी उधना ही चलदा रहा ओसे तना हो आरसी रहन दा मतलब के गैर हाजर रहन दा जे किते भी ओहो नौकरी कर दा ओफिस दे विच ओसनु कोई नौकरी दे दिन दा ताँ ओफिस दे विचे हमेशा लेट जन्दा जा फिर गैर हाजर रहेंदा कई दिना तक एस तों जड़ा उस ओफिस दा मालक है ओसनों नौकरी तों कट दिन्दा सीगा ताँ एस करकेड़ हसन है और राइट सुदा मूर्ती नौ अपनी ये सारी अंगलना सनोद है कि मैं अज भी उसे तरह ही जिस तरह पहलना सीगा गैर हाजर अज भी उसे तरह गैर हाजर रहना ते एस करके मैं नौ जड़ी है कोई भी चंगी नौकरियों हो नहीं मिल सकी ते ना कोल नहीं सी एस करके मैं अपने दोस्तां दे वांग कोई भी नौकरियों हो प्राप्त करन दे विच्च असफल हां मतलब कि बहुत ज़्यादा नराश है ता एस उत्ते जड़ी राइट रह सुदा मूर्ती ओसनों कहने है कि नराश हों दी कोई जरूरत नहीं जिंदगी दे नहीं सकता एसली मैं असफल हां पर सुदा मूर्ती ओसनों कहने ने के अजहा नहीं है जेकर इंसान चाहे ताओ अपनियां आतानों बदल सकते अपनियां बुरियां आतानों चंगियां आताने विच्च तबदील कर सकते मतलब कि हसनु हो उसला दिन देने हो कि तुसी अपन रखाँ उसला मिलिया अते ओ इननल बादा कर दा है के अज तो बाद वो पूरी कोशिश करेगा के हाजर होन दी ते टाइम दा पका पावंद होन दी तो इनना कहके जड़ा हसन है और सुदा मूर्तियीतों विदा लेलंद है ते उस तो बार जड़े राइटर ने अपने उदा अननों के हासन ने अपने एड़ी आस्ता ने ओ चेंज करिया होन गी या ते उसनों बधियक नौकरी मिले होवेगी ते ओ अपनी जिंदगी दे विच्छ काम जाब होवेगा तो ए थीड़ा लैस्ने है अपना खात्म हो जान सो आई होप के तो अनों पुझाबी दे थैंक यू सो मच